Hello everyone, welcome to Competition Community. मेरा नाम है दीपिका पटेल और मैं हाजिर हूँ एक बार फिर से आप सभी के सामने Basic English Booster Dose के अगले लेक्चर के साथ में। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है, ये लेक्चर डोज सीरीज़ जो है हम लोगों ने चालू की है Basic English Grammar के कंसेप्ट्स को पढ़ने के लिए। तो अब तक इसके पहले काफ़ी अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में हम लोगों ने चर्चा कर ली है। ठीक है, जिनको भी आज पहली बार जो देख रहे हैं वो प्लेलिस्ट पे जा कर के चेक कर सकते हैं, सारे के सारे वीडियोस उसमें अवेलेबल हैं। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है SUBJECT VERB AGREEMENT. SUBJECT VERB AGREEMENT English grammar का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, चाहे आप एरर डिटेक्शन सॉल्व करिए, चाहे आप फिल इन the blanks बनाइए, ठीक है, चाहे आप फ्रेज रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चंस करिए, हर जगह इस टॉपिक की इम्पोर्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि जब भी हम सेंटेंस फ्रेम करते हैं, the, this is the first thing that we need to think about, right? So without wasting time let us start with the topic. देखिए, SUBJECT VERB AGREEMENT इसमें आएँगे तो हम सबसे पहले बात करते हैं सेंटेंस के स्ट्रक्चर की। सो, किसी भी सेंटेंस का बेसिक स्ट्रक्चर क्या कहता है? The basic structure of any sentence says a subject, verb and object. किसी भी सेंटेंस का बेसिक स्ट्रक्चर होता है subject and verb and object, ये तीनों चीजें रहती हैं। ठीक है, वर्ब क्या है? वर्ब वो एक्शन है जो हो रहा होता है, जिसको Hindi में हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं क्रिया। ठीक है, क्रिया या एक्शन। ठीक है, और जो एक्शन है, ठीक है, उसको करने वाला कौन है? करने वाला है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कौन होता है? इस एक्शन को परफॉर्म करने वाला, the doer of any action, ये है सब्जेक्ट। इसे Hindi में हम कहते हैं कर्ता। जो का, क्रिया करता है, जो काम को करता है, उसे हम कहते हैं कर्ता, राइट। तो ये, अ, ये क्रिया हो गई, एक्शन हुआ। इस एक्शन को करने वाला कौन है? कर्ता। कर्ता द्वारा किए गई क्रिया का इफेक्ट या असर किसके ऊपर दिखेगा? वो दिखेगा ऑब्जेक्ट के ऊपर। तो ये जो ऑब्जेक्ट है, this is the receiver of the action. Action को रिसीव करने वाला होगा। Hindi में इसे हम कह देते हैं कर्म। कर्ता द्वारा किए गए कार्य का प्रभाव जिसके ऊपर दिखेगा वो कर्म या ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, so this is the basic structure of a sentence, subject and verb and object. ठीक है, SUBJECT VERB and object की अगर हम बात करें, अब देखिए सेंटेंस के लिए ऑब्जेक्ट का होना या ना होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, हम लोगों ने वर्ब में भी पढ़ रखा है, हम लोगों ने दो तरीके से वर्ब को देखा था, ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। तो वहाँ पे हम लोगों ने इस चीज़ को ध्यान दिया था कि जब भी हम ट्रांजिटिव वर्ब यूज़ कर रहे हैं वहाँ तो ऑब्जेक्ट होता है, लेकिन जब हम इंट्रांजिटिव वर्ब सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो वहाँ ऑब्जेक्ट नहीं होता, बट विदाउट ऑब्जेक्ट भी सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। तो यही बात होती है कि हमें सेंटेंस कंप्लीशन के लिए ऑब्जेक्ट का होना या ना होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी क्या है? ज़रूरी है सब्जेक्ट का होना और वर्ब का होना, सब्जेक्ट का होना और वर्ब का होना। ठीक है, ये तो बात आ गई समझ में। अब देखो, अब हमने कह दिया कि इन दोनों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इन दोनों को हमेशा एक साथ चलना है। ठीक है, हमेशा एक साथ चलना है, एक जैसा व्यवहार करना है, तो आपस में दोस्ती बनानी पड़ेगी, है कि नहीं? दोस्ती बनानी पड़ेगी। तो ये जो इन दोनों की दोस्ती है, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच का आपस का आपसी सामंजस्य है, है ना, इसे ही हम कहते हैं SUBJECT VERB AGREEMENT. दोस्ती के नियम, दोस्ती करने से पहले ये भी नियम बना लेते हैं, प्रॉपर अग्रीमेंट के साथ एक दूसरे से दोस्ती करते हैं। ठीक है, तो दोस्ती का नियम क्या कहता है? ठीक है, जैसे हम और आप दोस्ती करते हैं ना, हम और आप दोस्ती करते हैं, बिल्कुल वैसे ही सब्जेक्ट और वर्ब भी दोस्ती कर लेते हैं। ठीक है, तो दोस्ती का पहला नियम क्या कहता है? फर्स्ट नियम क्या कहता है दोस्ती का? पहला नियम, दोस्ती हमेशा एक जैसे लोगों के बीच होती है। ठीक है, दोस्ती बराबरी में होनी चाहिए, एक जैसे लोगों के बीच होती है, है कि नहीं? अब देखो, एक जैसे का मतलब स्टेटस में एक जैसा नहीं बोल रही हूँ मैं, विचारों में एक जैसा, व्यवहारों में एक जैसा। ऑब्वियसली जैसे अभी आप, आप, आप अपने फ्रेंड्स लोगों को देखिए, जिनकी विचारधारा, जिनका व्यवहार आपके जैसा है, आपका नेचर जैसा है वैसा नेचर उनका है, उनके साथ में आपकी लंबी दोस्ती बनती है। ठीक है, लेकिन अगर किसी की दो, किसी का नेचर जो हो गया, किसी की थॉट्स जो हो गए, वो आपके थिंकिंग और आपके नेचर से विपरीत हैं, तो वो दोस्ती कुछ दिनों तक कॉम्प्रोमाइज़ में चलती है, लेकिन फिर बाद में टूट जाती है, है ना। Same goes with our subject and verb also. ठीक है, तो यहाँ पर भी ऐसा ही है। तो दोस्ती का पहला नियम, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, ये एकदम गांठ बाँध करके याद कर लीजिए। ठीक है, एकदम सब्जेक्ट जैसा होगा वर्ब भी वैसा ही लगेगा, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब। कहने का सीधा और सिंपल सा मतलब ये है कि अगर सेंटेंस में यूज होने वाला सब्जेक्ट सिंगुलर है, अगर सेंटेंस में यूज होने वाला सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर ही होगा। ठीक है, अगर सेंटेंस में यूज होने वाला सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल ही होगा। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ singular verb and plural subject के साथ प्लूरल वर्ब, ये है SUBJECT VERB AGREEMENT का सबसे पहला नियम। ठीक है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब या प्लूरल सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का कॉम्बिनेशन गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सेंटेंसेस में एरर डिटेक्शन के वक्त में यही चीज़ सबसे पहले आपको पहचान में आएगी। आप देखिए सब्जेक्ट कैसा है, आप देखिए वर्ब कैसा है, अगर दोनों एक जैसे नहीं हैं तो फट पक्का एरर है वहाँ पे। फिर आप ये देखिए कि किसके अकॉर्डिंग किसको चेंज करना है। यही है दोस्ती का दूसरा नियम, है ना। दोस्ती का दूसरा नियम क्या है? ठीक है, पहला नियम तो हो गया जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, दोस्ती एक जैसे के बीच होती है। दूसरा नियम क्या कहता है? दूसरा नियम यही कहता है कि ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब चले। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही वर्ब चले। ज़रूरत पड़ने पर सेंटेंस में यूज़ हुए वर्ब के अनुसार सब्जेक्ट भी चेंज हो सकता है। बहुत ही सिंपल तरीके से समझा रही हूँ मैं, एकदम ध्यान से समझिएगा। SUBJECT VERB AGREEMENT का दूसरा नियम क्या कहता है? हमने तो पहले कह दिया जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, ठीक है। एक्चुअली हम लोग जनरली ये मान लेते हैं कि सब्जेक्ट सेंटेंस में इंपॉर्टेंट रहता है और सब्जेक्ट सेंटेंस का हीरो होता है, इसीलिए जितनी भी सारी चीज़ें चलने वाली होती हैं वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही चलेंगी। हाँ, ऐसा होता है, लेकिन हमेशा नहीं, ठीक है। जैसे दोस्ती में भी ऐसे कोई बड़ा या छोटा नहीं होता ना कि हमेशा एक दोस्त जैसा कहे दूसरा दोस्त वैसा ही मान ले, है ना। एक दोस्त जैसा कहता है वैसा दूसरा मानता है, लेकिन जब ज़रूरत पड़ती है तो दूसरे के कहने को पहला भी मानता है। वैसे ही आपको ये वाला जो स्टेटमेंट है ये आपको हेल्प करेगा एरर डिटेक्शन में कि आपको ये ध्यान रखना है, ज़रूरी नहीं है कि सब्जेक्ट को आप मान के बैठें कि सब्जेक्ट अगर प्लूरल लिखा है तो वर्ब को प्लूरल कर लो, ठीक है। तो फिर वहाँ पे और भी चीज़ें हो सकती हैं सेंटेंसेस में जो एंटीसीडेंट के रूप में यूज़ होता है। You have to check that also. So SUBJECT VERB AGREEMENT clearly says that subject should go in synchronization with the verb of the sentence, and it also says that it is not mandatory for a subject to change, uh, for a verb to change according to the subject. Subject can also change according to the verb used in a sentence. Sentence में जो verb use हुआ है उसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट भी चेंज हो सकता है। आई बात समझ में क्लियरली? ठीक है। सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब और वर्ब के अनुसार सब्जेक्ट, ये दोनों ही चीजें होने को हैं, ठीक है। तो ये तो कहता है बेसिक रूल, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब। जैसे सब्जेक्ट अगर सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, सब्जेक्ट अगर प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। आइए इसको एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं।
ठीक है, the example says, देखो अभी मैंने बताया singular subjects take singular verb with them, ठीक है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब यूज होंगे। एग्जाम्पल्स यहाँ पे लिए हुए हैं। Sumit is always late to class. Sumit, देखो सुमित एक पर्सन का नाम, इसलिए हमने लगाया is. He, he goes to school by every day, ठीक है, गोज। अब देखो एक और कंसेप्ट यहाँ पे, जब हमने कहा कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब चलेगा, सब्जेक्ट जैसा वैसा वर्ब, तो यहाँ पे कंसेप्ट जो होता है, कंसेप्ट देखो सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो जो भी सब्जेक्ट होगा किसी भी सेंटेंस का वो ज़्यादातर या तो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा, नाउन या प्रोनाउन होगा। तो देखो नाउन में हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है, नाउन के बारे में हम ये जानते हैं कि किसी भी नाउन के एंड में जब हम एस या ई एस लगाते हैं, नाउन के एंड में एस या ई एस लगाते हैं तो ये नाउन कैसा बन जाता है, ये नाउन कैसा बन जाता है, प्लूरल बन जाता है। कैसा बनेगा, प्लूरल बनेगा। ठीक है, नाउन के एंड में एस ई एस लगाओ प्लूरल बन जाएगा। जैसे फैन, एक सिंगल फैन, बहुत सारे फैंस। एक सिंगल टेबल, बहुत सारे टेबल्स। एक सिंगल, एक सिंगल बॉक्स, बहुत सारे बॉक्सेस। तो इस तरीके से वह नाउन के एंड में एस या ई एस लगाने से हमको क्या, कैसा नाउन मिलता है, प्लूरल नाउन मिलता है। नाउन चेंज हो जाता है सिंगुलर से प्लूरल में। लेकिन सेम कंसेप्ट वर्ब के साथ अपोजिट हो जाती है। जब किसी वर्ब के एंड में हम एस या ई एस लगाते हैं तो वो प्लूरल नहीं सिंगुलर वर्ब बनता है। कैसा बनेगा, सिंगुलर वर्ब बनेगा। कैसा बनेगा, सिंगुलर बनेगा, याद रहिएगा। ठीक है, जैसे he goes to market, he goes to market, she go to market, she goes to market, sorry, he goes to market, she goes to market, they go to market, he does his work, she does her work, they do their work, he dances, she dances, they dance. तो इस तरीके से सिंगुलर के साथ में सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल के साथ प्लूरल सब्जेक्ट तो होता है, बट ये कंसेप्ट आप याद रखिएगा, जब किसी नाउन के एंड में एस ई एस लगा दिख रहा है तो आप ये समझिएगा कि वो कैसा नाउन है, प्लूरल नाउन है। ठीक है, लेकिन जब कभी वर्ब के एंड में एस ई एस लगाएँगे तो वो लगेगा कैसा, वो लगेगा सिंगुलर, वो लगेगा singular, S E S verb के एंड में लगा करके बनेगा सिंगुलर। इसीलिए देखिए he goes, she dances, Manish writes, ठीक है, Shweta runs, student needs, he plays. तो इस तरीके से सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब लगा, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल्स अगर हम देखें तो ये कहता है, देखिए जैसे प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ में प्लूरल वर्ब, प्लूरल के साथ में प्लूरल वर्ब, ठीक है। देखिए they go to market, they play football, we dance with joy, the boys write in English language, the police have arrested the culprit, ठीक है, they do their work regularly, ठीक है। तो इस तरीके से हमको क्या समझ में आ रहा है, ठीक है, सिंगुलर के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्लूरल, समझ में आ रहा है, सिंगुलर के साथ सिंगुलर एंड प्लूरल के साथ प्लूरल, ठीक है। अब इस रूल का एक छोटा सा एक्सेप्शन है, कौन, क्या, कैसे, एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन है मैं और आप भी, ठीक है, मैं अकेले नहीं हूँ, तुम भी हो साथ में। क्या बोलना चाह रही हूँ मैं? मैं ये बोलना चाह रही हूँ इनके exceptions I and you, I and you, ये दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हैं तो सिंगुलर, आई मतलब मैं और यू मतलब तुम, सिंगुलर वाला यू, ठीक है, यू मतलब तुम, तो मैं और तुम दोनों ही अजीब हैं, हम अकेले होकर के भी खुद को कभी अकेला नहीं समझते। कहने का मतलब ये है, ये दो नाउन, ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं कि ये सिंगुलर होते हुए भी अपने साथ एक प्लूरल वर्ब लेके चलते हैं। You can see here, ठीक है, I go to market, you do your work, I have two pens, you go there. तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं कैसे हम लोग आई एंड you के साथ में प्लूरल वर्ब लेकर के चलते हैं, प्लूरल वर्ब की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो क्या सीखे अभी तक? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब, ठीक है। उसके बाद में क्या बोल रहे हैं, आई और यू के साथ में, आई और यू के साथ में हमेशा प्लूरल लगेगा, हमेशा प्लूरल लगेगा। यहाँ तक बात आई समझ में, क्लियर हो गया है ये वाला सब कुछ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अभी तक तो बात ठीक है, दोस्ती के नियम भी सही सही चल रहे हैं, जैसा सब्जेक्ट है वैसा वर्ब है, ठीक है। कहानी में ट्विस्ट तो आना चाहिए। कहानी में ट्विस्ट कब आएगा? कहानी में ट्विस्ट तब आएगा जब होगी तीसरे की एंट्री। That means sentence में जब एक सिंगल सब्जेक्ट नहीं, एक से ज्यादा सब्जेक्ट होंगे। पॉसिबल है? Yes, definitely it is possible कि एक सेंटेंस में एक से ज्यादा सब्जेक्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, ठीक है, उस कंडीशन को पहले समझ लेते हैं, ठीक है। कहना ये चाहता है ठीक है, अगर किसी सेंटेंस में एक से ज़्यादा सब्जेक्ट है, मान लीजिए ये दो सब्जेक्ट हैं, किसी सेंटेंस में एक है सब्जेक्ट वन, एक है सब्जेक्ट टू, आपस में कहीं ना कहीं जुड़े होंगे, कुछ ना कुछ होगा इनके बीच में ज्वाइनिंग वर्ड, तो वो जो ज्वाइनिंग वर्ड है वो ये डिसाइड करेगा कि वर्ब कैसा होगा। ठीक है, तो देखो ये, ये दो सब्जेक्ट, रूल नंबर वन, ठीक है, ऐसा कहते हैं अगर ये दो सब्जेक्ट मान लिया जाए जुड़े हैं आपस में एंड के साथ में, दो सब्जेक्ट आपस में जुड़े हैं एंड के साथ में, एंड एक कंजंक्शन है, ठीक है, एक ज्वाइनिंग वर्ड है, तो एंड अगर लग रहा है इन दोनों के बीच में तो उस कंडीशन में जो आपका सब्जेक्ट है वो कंबाइंड सब्जेक्ट प्लूरल सब्जेक्ट बन जाता है, और जब हम वर्ब लगाते हैं तो उसके साथ हम लगाएंगे प्लूरल वर्ब, हम उसके साथ क्या लगाएंगे, प्लूरल वर्ब। दो सब्जेक्ट आपस में यदि जुड़े हैं एंड के साथ में तो कंबाइंड इफेक्ट के साथ में प्लूरल बन जाते हैं, और जब सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब भी प्लूरल, प्लूरल वर्ब लगाएंगे। ठीक है, अब यही दो सब्जेक्ट, यही दो सब्जेक्ट आपस में मान लिया जाए जुड़े हैं विथ के साथ में या अलोंग विथ के साथ या टुगेदर विथ का के साथ या इन एडिशन टू, ऐसा कोई कंजंक्शन इनके बीच जुड़ा है, with, together with, along with, in addition to, ठीक है, as well as, as well as भी आ जाएगा इसमें, यहाँ लिख देती हूँ ऐसे करके, ठीक है, ऐसा कोई कंजंक्शन इनके बीच जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में जो वर्ब होगा वो फर्स्ट सब्जेक्ट को फॉलो करेगा। किसको फॉलो करेगा? फर्स्ट सब्जेक्ट को। तो जो भी वर्ब यूज होगा वो यूज होगा according to subject one, first subject के अनुसार। यदि ये फर्स्ट सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, अगर फर्स्ट सब्जेक्ट प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। आप आई बात समझ, है ना? क्या बोलना चाह रहे हैं हम? यदि दो सब्जेक्ट आपस में जुड़े हैं with, as well as, along with, together with, in addition to, ऐसा कोई कंजंक्शन इनको ज्वाइन करने के लिए यूज हो रहा है तो उस कंडीशन में जो भी वर्ब यूज होगा वो यूज होगा according to our first subject. यदि फर्स्ट सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, यदि फर्स्ट सब्जेक्ट प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। आई बात समझ? तीसरा, यही दो सब्जेक्ट, यही दो सब्जेक्ट यदि आपस में जुड़े हुए हैं पेयर्ड कंजंक्शन, जैसे कि आइदर और, neither nor, not only but also, ऐसा कोई कंजंक्शन यूज हो रहा है, ठीक है, यदि दो सब्जेक्ट्स आपस में इनमें से कोई कंजंक्शन के साथ जुड़े हैं तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में जो वर्ब यूज होगा वो फॉलो करेगा सेकेंड सब्जेक्ट को। The verb used will be used according to the second subject. अगर सेकेंड सब्जेक्ट सिंगुलर तो यूज होने वाला वर्ब भी सिंगुलर, अगर सेकेंड सब्जेक्ट प्लूरल तो यूज होने वाला वर्ब भी प्लूरल। आई बात समझ, क्लियर हो रहा है? ठीक है, ये तो था बेसिक रूल जिसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में समझा दिया। Let's see all of these with some examples and exceptions जो बीच में अगर हो तो। ठीक है, लेट्स मूव। देखो कहना ये चाह रहा है कि two subjects when joined with with and both and, and और बोथ एंड के साथ लगा हुआ है। ठीक है, क्या क्या ज्वाइन करने के लिए यूज हो रहा है? एंड और बोथ एंड, बोथ जैसे यहाँ पे देखो रवि एंड हिज सिस्टर, अभी रवि एंड हिज सिस्टर, तो यहाँ पे ये जो सब्जेक्ट हो गया कंबाइंड इफेक्ट के साथ में प्लूरल दे रहा है, इसीलिए हम इसके साथ में प्लूरल वर्ब यूज कर रहे हैं। Ravi and his sister go to market together. ठीक है, ऐसे you and he are good friends, you and he, यहाँ पर भी देखो दो सब्जेक्ट हैं, you and he, you है एक सब्जेक्ट, दूसरा सब्जेक्ट है ही, आपस में जुड़ा है एंड के साथ में, तो ये कंबाइंड इफेक्ट के साथ सब्जेक्ट प्लूरल, इसलिए वर्ब भी plural. Both Sunil and Rajiv work together, both Nidhi and Suman are intelligent. तो इस कंडीशन में जब जब भी कभी दो जो सब्जेक्ट्स हैं आपस में अगर एंड कंजंक्शन के साथ जुड़े हैं तो उसके जगह पे जब भी हम वर्ब लगाएँगे प्लूरल लगाएँगे। ठीक है, ये तो बात क्लियर हुई। इसमें भी एक छोटा सा एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन ये कहता है कि जब कभी हम लोग पेयर्ड वर्ड्स यूज करते हैं, ठीक है, और ऐसा कोई वर्ड जो है जो किसी सिंगल एंटिटी को दिखा रहा है, उस कंडीशन में हम वहाँ पे सिंगुलर की बात कर रहे हैं। देखो जैसे यहाँ पे ब्रेड एंड बटर, दो सब्जेक्ट हैं, एक है ब्रेड दूसरा है बटर, और आपस में जुड़े हैं एंड के साथ में, तो कायदे से तो क्या हो जाना चाहिए, दोनों का दोनों कंबाइंड इफेक्ट के साथ में सब्जेक्ट प्लूरल हो जाना चाहिए। ठीक है, लेकिन हम लोग यहाँ पे ब्रेड अलग और बटर अलग की बात नहीं कर रहे हैं, हम ब्रेड एंड बटर एक पेयर्ड वर्ड हम दोनों को कंबाइन करके बात कर रहे हैं। तो हम ये कह रहे हैं ब्रेड एंड बटर, ब्रेड और बटर ये दोनों मिला करके इज माय फेवरेट ब्रेकफास्ट। जो ब्रेकफास्ट है ये अकेले ब्रेड या अकेले बटर की बात नहीं हो रही है, ये दोनों के एक, दोनों मिला करके एक कंप्लीट डिश बनाए, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल आप ब-, जैसे सिंपल एग्जांपल से अगर मैं समझाना चाहूँ तो आपके घर में बनती है आलू की सब्जी, ठीक है, एक सब्जी बनी आलू का भुजिया, दूसरा बना गोभी की करी, ठीक है, गोभी की करी बनी, तो गोभी की तरी वाली सब्जी बनी, तो फिर आपने सब्जी कितनी खाई? आपने दो सब्जी खाई, एक खाई आलू की सूखी भुजिया और दूसरी खाई गोभी की रसे वाली सब्जी, ठीक है। अब दूसरे दिन मम्मी ने क्या किया, मम्मी ने दोनों को मिक्स कर दिया, आलू और गोभी को मिला करके एक सब्जी बना दिया। तो अल्टीमेटली आपने सब्जी कितनी खाई? आपने तो एक ही खाई ना, आलू और गोभी की सब्जी। आलू की सब्जी और गोभी की सब्जी दो अलग अलग थे, ठीक है। तो जब हमने बीच में एंड लगाया तो आपने दोनों को कंबाइन करके दो सब्जेक्ट को एक साथ मिलाए और कंबाइंड प्लूरल सब्जेक्ट बना। लेकिन जब आलू गोभी की सब्जी बनाए तो सब्जी तो एक ही बनी ना, जिसमें आलू भी है और गोभी भी है, तो उस कंडीशन में फिर हम आलू गोभी को अलग नहीं करेंगे। तो वैसे टाइप से यहाँ पर भी होता है, ठीक है। हम यहाँ पे उसी तरीके से बात कर रहे हैं। देखो यहाँ पे rice and curry is a popular dish, यहाँ पे एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट करने की बात कर रहे हैं, पेयर हो जा करके अल्टीमेटली वो किसी एक सिंगल एंटिटी को डिनोट कर रहे हैं। दो चीज़ों को मिला करके जब किसी एक सिंगल एंटिटी को डिनोट किया जाता है, उस कंडीशन में भले बीच में एंड लगा है लेकिन सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होगा और इसीलिए जब हम वर्ब लगाएंगे तो सिंगुलर ही लगाएंगे, सिंगुलर ही लगाएंगे। I hope ये वाली चीज़ आपको समझ आ गई है, ठीक है। Let's move ahead. ये तो था इसका, ठीक है। नेक्स्ट कहता है when two subjects are joined with, with, together with, along with, in addition to, as well as, verb is used according to the first subject. जो मैंने बताया ये वही है। Let's see the example. The criminal along with his followers was arrested. यहाँ पे देखो एक सब्जेक्ट है the criminal, दूसरा सब्जेक्ट है his followers, आपस बीच में कौन सा कंजंक्शन है? Along with. तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट फर्स्ट सब्जेक्ट को फॉलो करेंगे और जो फर्स्ट सब्जेक्ट है हमारा वो है, ठीक है, देखो the criminal ये है फर्स्ट सब्जेक्ट, his followers ये है सेकंड सब्जेक्ट, आपस में जुड़े हैं अलोंग विथ के साथ, तो subject will follow the first subject. First subject कैसा है? क्रिमिनल सिंगुलर, इसीलिए वर्ब भी सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब, यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट। अब देखो second, the publisher as well as the writers, यहाँ पे एक सब्जेक्ट है the publisher, दूसरा सब्जेक्ट है the writers, ठीक है, ये प्लूरल है ये सिंगुलर है, लेकिन आपस में जुड़े हुए हैं एज वेल एज के साथ, तो ऐसे कंडीशन में वर्ब फॉलो करेगा फर्स्ट सब्जेक्ट को, फर्स्ट सब्जेक्ट है सिंगुलर, इसलिए वर्ब भी सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब, ओके। ऐसे देखो यहाँ पे the teachers along with the principal, अब यहाँ पे फर्स्ट सब्जेक्ट है the teachers, second है the principal, ठीक है, यहाँ पे ये है फर्स्ट सब्जेक्ट, ये है second subject, second subject singular, first subject plural.
लेकिन आपस में जुड़े हैं अलोंग विथ के साथ। तो जब अलोंग विथ कंजंक्शन जुड़ता है तो सब्जेक्ट वर्ब जो है फर्स्ट सब्जेक्ट को फॉलो करता है। फर्स्ट सब्जेक्ट क्योंकि प्लूरल है इसलिए हम वर्ब लगाएँगे plural, were invited for the ceremony. Ceremony miss out हो गया है, सेरेमनी है वहां पे, फॉर the ceremony. Clear हुआ, समझ में आ रहा है? सिंगुलर के साथ सिंग-, जब ये, अ, सिंगुलर के साथ सिंगुलर और प्लूरल के साथ प्लूरल, जब दो हैं आपस में जुड़े हैं इनमें से कोई कंजंक्शन के साथ, तो उस कंडीशन में जो वर्ब होगा वो फर्स्ट सब्जेक्ट को फॉलो करेगा। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट कहता है वही when two subjects are joined with either or neither nor not only but also, उस कंडीशन में जो वर्ब होगा वो सेकंड सब्जेक्ट को फॉलो करेगा। अब यहाँ पे देखो नाइदर ही नॉर आई, यहाँ पे एक सब्जेक्ट है ही, दूसरा है आई, ये है फर्स्ट सब्जेक्ट, ये है सेकंड सब्जेक्ट, आपस में जुड़े हुए हैं नाइदर नॉर के साथ में। तो नाइदर नॉर के साथ जुड़ा होता है तो वर्ब हमेशा सेकंड सब्जेक्ट को फॉलो करता है, और सेकंड सब्जेक्ट I है तो उसके लिए करस्पॉन्डिंग वर्ब होता है am. Am is a specially designed helping verb designed specially for I. I के अलावा कहीं दूसरी जगह am use नहीं होता। ठीक है, ठीक, और I के साथ am ही यूज होता है। नेक्स्ट देखें, आइदर रवि और his classmates. अब देखो यहाँ पे एक सब्जेक्ट है रवि, दूसरा सब्जेक्ट है his classmates. ठीक है, तो जब ये दो सब्जेक्ट हैं आपस में किसके साथ जुड़े हैं, आइदर और के साथ में जुड़े हैं। आइदर और के साथ जुड़े होते हैं तो वर्ब हमेशा सेकंड सब्जेक्ट को फॉलो करता है, और classmates, presence of S E S shows that it is a plural subject, तो प्लूरल सब्जेक्ट इसीलिए plural verb are were present for the ceremony. Not only the players but also the captain. अब यहाँ पे एक सब्जेक्ट है प्लेयर, दूसरे सब्जेक्ट है कैप्टन, लेकिन आपस में जुड़े हैं not only and but also के साथ, तो ऐसे कंडीशन में जो वर्ब होगा वो सेकंड सब्जेक्ट को फॉलो करेगा, और जो कि सेकंड सब्जेक्ट है कैप्टन, सिंगुलर सब्जेक्ट, सिंगुलर के लिए singular verb. Dancing at the party. जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, मूल मंत्र यही हो रहा है हर जगह पे। ठीक है, कंसिडर किसको करना है ये चेंज हो रहा है according to the subjects use in the sentence. ठीक है, ये वाली बात समझ में आ रही है SUBJECT VERB AGREEMENT का। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Now we will solve some exercises. अभी तक जितना हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, एक बार क्विकली मैं रिवाइज करवा दूं। ठीक है, सबसे पहला तो हम लोगों ने ये कहा था कि जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब। यदि सेंटेंस में अगर एक सिंगल सब्जेक्ट है, एक सिंगल वर्ब होगा तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब। ठीक है, अगर एक से ज़्यादा सब्जेक्ट हैं तो उस कंडीशन में क्या करना है, तो उस कंडीशन में हमें ये देखना है कि आपस में ज्वाइन होने वाला कंजंक्शन कौन सा है। अगर कंजंक्शन एंड यूज हो रहा है, है ना, तो ये बता रहा है दो अलग-अलग सब्जेक्ट हैं जिनको आपस में जोड़ रखा है हमने एंड के साथ में। वैसे कंडीशन में combined effect of the subject will say it is a plural subject and then we will use a plural verb with it.
लेकिन यही दो सब दो सब्जेक्ट अगर आपस में जुड़े हैं with, along with, together with, in addition to, ऐसे कोई subject use, sorry conjunction use हो रहा है इनको ज्वाइन करने के लिए, तो उस कंडीशन में हम फॉलो करेंगे पहले सब्जेक्ट को। पहला सब्जेक्ट अगर सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, पहला सब्जेक्ट अगर प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, ठीक है। सेम प्रियोरिटी चेंज हो जाएगी अगर बीच में यूज होने वाला कंजंक्शन आइदर और, neither nor, not only but also जैसा कुछ हुआ, तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है, हमें सेकेंड सब्जेक्ट को फॉलो करना है। सेकेंड सब्जेक्ट अगर सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, सेकेंड सब्जेक्ट अगर प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। तो बस इसी एक बात को ध्यान रखिएगा, जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब। ओके, कुछ एक्सरसाइजेस सॉल्व करते हैं, कुछ नई चीजें यहाँ से भी हमको देखने को मिल सकती हैं। The first, wait, हाँ, the first statement says the lions of the east dash an interesting book. Options है इज या एम या आर। तो अब देखो हम बात कर रहे हैं the lions of the east, ठीक है। एक हिंट तो हमारे पास में यहाँ पे ये दे दिया, एन इंटरेस्टिंग बुक। एन का मतलब होता है वन, सिंगल, तो ये बता दिया कि हमारा सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर। दूसरा the lions of the east, यहाँ पे लायंस की प्रेजेंस आपको कंफ्यूज कर सकती है, but the lions of the east ये पूरा का पूरा उस बुक का नाम है, ये यहाँ से समझ में आ रहा है। तो जब बुक का नाम होगा तो एक ही होगा जो कि सिंगुलर होगा, इसीलिए हमें सिंगुलर वर्ब लगाना है और सिंगुलर वर्ब है इज। तो the lions of the east is an interesting book. दोनों तरीके से आप समझ लीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, neither John nor you dash present. देखो यहाँ पे दो सब्जेक्ट, एक है जॉन, दूसरा है यू, आपस में जुड़े किसके साथ है, नाइदर नॉर के साथ। तो नाइदर नॉर के साथ जुड़े होते हैं तो कौन सा सब्जेक्ट फॉलो होता है, सेकंड सब्जेक्ट फॉलो होता है। और सेकंड सब्जेक्ट you है, जिसके लिए हमने एक्सेप्शन बोला था कि सिंगुलर होते हुए भी प्लूरल वर्ब लेके चलता है, तो प्लूरल वर्ब इन तीनों में से कौन सा होगा, इन तीनों में से आंसर है वर। ये ठीक, आई बात समझ, क्लियर हो रहा है। Next, all the students in our college dash English. अब यहाँ पे देखो हम बात कर रहे हैं ऑल द स्टूडेंट्स की, तो presence of all, all says सब, सब मतलब more than one, more than one shows ये क्या है, ये प्लूरल है। तो प्लूरल है तो जब सब्जेक्ट प्लूरल तो वर्ब भी प्लूरल। अब देखो वर्ब में एस ई एस लगा हुआ वाला सिंगुलर होता है, जिसमें एस ई एस नहीं लगा होता है वो प्लूरल होता है। तो क्या हो जाएगा, लर्न इंग्लिश। ओके, Next, one of the pupils in our class dash a car. ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं किसकी, सब्जेक्ट क्या है हमारा, वन ऑफ द प्यूपिल्स। ठीक है, प्यूपिल्स, प्यूपिल्स का मतलब होता है बच्चे, राइट। तो देखो one of the pupils in our class, हमारे क्लास के बच्चों में से, अब बच्चे यहाँ पे ये हो गया प्लूरल, ये तो हो गया प्लूरल, तो that means subject कैसा है, प्लूरल है? नहीं, सब्जेक्ट प्लूरल नहीं है, क्योंकि हम बात प्यूपिल्स की नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं वन ऑफ द प्यूपिल्स, उन बहुतों में से एक की बात कर रहे हैं। One of the phrase use हुआ है, बहुतों में से एक की बात की जा रही है। तो बहुत सारे में से एक की जब हम बात कर रहे हैं, बहुतों में से एक हम जब बोल रहे हैं, तो बहुतों में से एक बोलने के लिए बहुत होने भी तो चाहिए, बहुत होने भी तो चाहिए, तब तो उनमें से एक की बात करोगे। तो बहुतों में से एक बोल रहे हैं, इसीलिए प्यूपिल्स को हमने प्लूरल फॉर्म में लिखा है। लेकिन हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात तो एक ही की कर रहे हैं ना, राइट। तो बहुतों में से एक की जब हम बात कर रहे हैं तो हम एक्चुअली में बात एक ही कर रहे हैं, और ये है हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट, इसीलिए जो वर्ब यूज होगा वो भी सिंगुलर होना चाहिए, और जिस वर्ब के एंड में एस ई एस लगा होता है वो सिंगुलर होता है, इसीलिए हम लिख लेंगे owns, right. One of the pupils in our class owns a car. Next, the council dash chosen its president. ठीक है, ठीक है, ओके। तो अब देखो यहाँ पे एक हिंट तो इसी ने दे दिया, it's, it's singular के लिए यूज होता है, तो एक हिंट आपको यहाँ से ही सेंटेंस में मिल गया कि एक सबसे बड़ी बात सिंगुलर हो जाएगा। दूसरा हिंट कहाँ से मिल रहा है, दूसरा हिंट मिल रहा है काउंसिल से। What is a council? A council is a collective noun, council of members collective noun होता है। कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं? कलेक्टिव नाउन होता है जब एक collection of similar kind of items को एक नाम दे देते हैं तो वो कलेक्टिव नाउन बन जाता है। नाउन मीन्स नेम, राइट। तो कलेक्टिव नाउन जितने भी होते हैं वो एक समूह का एक नाम होता है, तो एक नाम मतलब वो सिंगुलर होता है। तो जब भी हम कलेक्टिव नाउन की बात कर रहे होते हैं तो collective noun are always taken as singular subject, singular subject. इसीलिए जब हम वर्ब लगाएंगे तो हम वहाँ पे सिंगुलर लगाएंगे, और हमें अच्छे से पता है हैज और हैव में से हैज सिंगुलर के साथ यूज होता है, राइट। ठीक है, collective nouns are always taken in singular form and and neuter gender also. ठीक है, कलेक्टिव नाउन का कोई मैस्कुलाइन या फेमिनाइन जेंडर नहीं होता, वो न्यूटर जेंडर में ट्रीट किए जाते हैं। ठीक है, चलिए भी सही बात हो गई। नेक्स्ट, नेक्स्ट करते हैं, next question, no news dash good news. ठीक है, न्यूज, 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 ठीक है, एक तो सबसे पहली बात न्यूज़ देखते के साथ में लगता है कि इसके एंड में एस ई एस लगा है, एस लगा है, that means ये प्लूरल होगा, बट नो, ये दिखने में प्लूरल बट एक्चुअली में है ये सिंगुलर। ठीक है, तो चाहे सब्जेक्ट दिखने में कैसा भी हो, उसकी सूरत पे नहीं जाना है, उसकी सीरत देखनी है। तो सीरत तो उसकी कैसी है, सीरत उसकी सिंगुलर है ना, है ना, तो ये सिंगुलर हो गई। एक और तरीका, नो न्यूज बोल रहा है, नो न्यूज मतलब zero, zero means less than one, less than one is singular, one और less than one is singular. तो दोनों ही कंडीशन में आप समझ सकते हो कि सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है तो वर्ब भी आपको सिंगुलर ही लगाना पड़ेगा। Next, many of the students dash failed in the examination. अब हम बात कर रहे हैं मेनी की, तो मेनी इटसेल्फ शोज कि ये प्लूरल है, तो क्या हो जाएगा, प्लूरल वर्ब लगा लेंगे। SUBJECT VERB AGREEMENT, singular subject के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ plural. Every man, woman and child in the village dash wounded. ठीक है, अब यहाँ पे man, women and child, village के मैन, वुमेन और चाइल्ड की बात की जा रही है, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना जरूरी है ये वर्ड एवरी, एवरी, एवरी का मतलब होता है हर एक। तो ये हर एक और प्रत्येक जो हम बात कर रहे हैं, हर एक, हर एक महिला, हर एक पुरुष, हर एक बच्चा उस गांव का, ऐसा हम बात कर रहे हैं। तो उस कंडीशन में हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात तो एक ही की कर रहे हैं ना। तो ईच एंड एवरी जब भी कभी किसी सब्जेक्ट के साथ लगते हैं तो ईच और एवरी की प्रेजेंस उस सब्जेक्ट को ऑटोमेटिकली सिंगुलर बना देती है। और जब सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर, क्योंकि हम बात तो अल्टीमेटली एक की कर रहे हैं ना। ठीक है, तो हर एक, तो इसके लिए क्या लग जाएगा, हमको लगाना है सिंगुलर, तो सिंगुलर के लिए ठीक है वॉज, वेयर, वॉज वुंडेड। ठीक है, समझ में आ गई है बात। Next, the great poet and dramatist dash dead. ठीक है, the great poet and dramatist dash dead. अब देखो, अब यहाँ पे भी एक और कंफ्यूजन हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे दो, अ, दो सब्जेक्ट दिख रहे हैं आपको, एक दिख रहा है the poet और ग्रेट पोएट और एक दिख रहा है ड्रामेटिस्ट। पोएट एंड ड्रामेटिस्ट और आपस में जुड़े हुए हैं किसके साथ में, एंड के साथ में। तो फटाक से बोलो मैडम आप ही ने बोला एंड के साथ जब दो सब्जेक्ट लगा है तो हम लगाएंगे प्लूरल, प्लूरल बनेगा। बट एक और चीज देखनी जरूरी है, वो देखनी है ये आर्टिकल the.
आर्टिकल द, यहाँ पे दो चीज़ें हैं, दो क्वालिटीज़ के बारे में बात करी जा रही है, पोएट और ड्रामाटिस्ट, बट आर्टिकल एक ही यूज़ हुआ है, एक ही यूज़ हुआ है। The presence of single article shows that कि यहाँ बात केवल एक इंसान की हो रही है, वही इंसान पोएट भी था और ड्रामेटिस्ट भी था, ठीक है। तो हम बात एक्चुअल में एक ही कर रहे हैं। Presence of single article the shows this that the subject that is present it is a singular subject. And से भला जुड़ा हुआ है, जैसे हम होता है ना, कई बार हम बोलते हैं फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर अपन, अ, सलमान खान को ही ले लें, सलमान खान क्या है, एक एक्टर भी हैं, ठीक है, एक डायरेक्टर भी हैं, ठीक है, और अब प्रोड्यूसर्स भी हो गए हैं, ठीक है, तो डायरेक्टर, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर तीनों हैं। तो सलमान खान एक ही हैं जिसमें तीनों क्वालिटीज़ हैं। उसी प्रकार से बात एक ही इंसान की करे जा रहे हैं जो एक पोएट भी है और ड्रामेटिस्ट भी है, तो उस कंडीशन में जो हमारा सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, वो एक एंटिटी को डिनोट कर रहा है, इसीलिए वहाँ पे हम लगा लेंगे सिंगुलर वर्ब इज डेड, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The MD and the CEO dash in the, uh, present in the meeting. अब देखो यहाँ पे, अब देखो सेम चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे एक है एमडी और एक है सीईओ और दोनों ही के साथ में लगा है article the. So the presence of two different articles with two different subject shows that ये दोनों एक दूसरे से अलग हैं। तो दो अलग-अलग सब्जेक्ट अब आपस में जुड़े हुए हैं एंड के साथ। तो दो अलग-अलग सब्जेक्ट जब एंड के साथ जुड़े होंगे तो उस कंडीशन में हमारा सब्जेक्ट कैसा बन जाएगा, प्लूरल बनेगा। तो फिर हम यहाँ पे लगा लेंगे प्लूरल वर्ब। तो प्लूरल के लिए क्या लगा लेंगे, ठीक है, were present in the meeting, were present in the meeting, the MD and the CEO were present in the meeting, ठीक है। तो देखा आप लोगों ने किस तरीके से हम लोग SUBJECT VERB ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब, ये एक पूरा मूल मंत्र याद रखिएगा आप। बस कंडीशंस के हिसाब से हमें ये देखना है कि सब्जेक्ट कौन सा है, ठीक है। सेंटेंस में अगर हमने सब्जेक्ट को पहचान लिया, सब्जेक्ट है, बात किसकी क-, की जा रही है, उस कंडीशन में फिर आपको वर्ब निकालना और वर्ब को यूज़ करना कभी भी गलत नहीं होगा, ठीक है। तो ध्यान रखते चलिए, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते चलिए, ऐसे ही और क्वेश्चन सॉल्व करिए। जो भी क्वेश्चन ना समझ में आए आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। ये तो एक लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैंने इस टॉपिक से रिलेटेड सॉल्व करवाए हैं आपको, आप और क्वेश्चंस अपने से सॉल्व करिए। जब भी कभी किसी भी क्वेश्चंस में डाउट हो, ऐसा लगे कि आपसे नहीं बन रहा है, feel free to ask me in the comment section, I will answer to each and every question personally, ठीक है। तो ऐसे ही और लेक्चर्स के साथ, मतलब मिलने के लिए और पढ़ने के लिए और सब्जेक्ट्स को जानने के लिए जुड़े रहें Competition Community के साथ में, ठीक है। तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।